दोस्तों, मीडियम किसानों के लिए स्वराज लेकर आया है 2024 लेटेस्ट मॉडल और भी ज़्यादा एडवांस नई टेक्नोलॉजी और दमदार फीचर्स के साथ में, जहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने डैशबोर्ड पूरी तरह से बदल दिया है। दोस्तों, इस नए ट्रैक्टर पर आपको जो फेंडर मिलने वाले हैं, कर्व टाइप का फेंडर देखने को मिल जाता है। क्वालिटी एसोट की फीचर्स दिए गए हैं। साथ में अगर बात की जाए इस ट्रैक्टर के सामने की लुक की, तो लुक भी आप देख सकते हैं कंपनी ने पूरी तरह से बदल दिया है। साथ में आपको काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी की जाली देखने को मिलने वाली है। अब दोस्तों, इस नए सीरीज़ में आपको तीन मॉडल देखने को मिलने वाले हैं, जिसमें हाल ही लॉन्च किया गया स्वराज की तरफ से ये काफ़ी ज़्यादा बदलाव में नया ट्रैक्टर, जिसमें आपको काफ़ी बेहतरीन फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, इस ट्रैक्टर पर जो कंपनी ने हेडलाइट प्रोवाइड कराई है पूरी तरह से बदल दिए है। अब यहाँ पर आपको जो हेडलाइट मिलने वाली है 855 जैसे देखने को मिल जाते हैं। सामने आपको क्रोम फिनिश के साथ में कोई भी लोगो वगैरह देखने को नहीं मिलता है, खाली आपको नॉर्मल टाइप में यहाँ पर देख सकते हैं स्वराज की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। पूरा लुक आप देख सकते हैं, ये कंपनी ने लॉन्च कर दिए हैं स्वराज सात सौ चौवालीस एफ ई कंपनी इस ट्रैक्टर को लॉन्च की है फोर स्टार के साथ में। इसका फाइव स्टार वेरिएंट जल्दी ही आने वाला है मार्केट में। तो इसमें आप देख सकते हैं कंपनी ने कुछ इस तरह के फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। सामने आपको जो कंपनी ने देख सकते हैं कुछ इस तरह का परफॉर्मेंस दिया है। सामने इसमें आपको लगभग तीन सौ पचासी एम एम के आसपास ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। साथ में इस ट्रैक्टर पर जो आपको कंपनी फ्रंट एक्सल दे रही है, इसमें आपको जो फ्रंट एक्सल मिलने वाला है कंपनी दे रहा है एडजस्टिंग टाइप का स्ट्रेट फॉरवर्ड फ्रंट एक्सल, और यहाँ पे देख सकते हैं साइड में लुक कुछ इस तरह का दिया गया है। स्वराज सात सौ चौवालीस एफ ई फोर स्टार की ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिलने वाली है। और इस ट्रैक्टर पर जो आपको इंजन मिलने वाला है पूरा बंधा हुआ टाइप में इंजन देखने को मिल जाता है। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं ट्रैक्टर की लंबाई की अगर बात की जाए तो इसमें आपको तैंतीस सौ बयालीस एम एम की लेंथ मिल जाती है। साथ में उसमें आपको उन्नीस सौ पैंतालीस एम एम की लेंथ मिल जाती है। दोस्तों, इसमें आपको जो व्हील बेस मिलने वाला है दो हज़ार छियानवे एम एम का मिल जाता है और ट्रैक्टर का पूरा वजन आपको 2070 किलोग्राम का मिल जाता है। पीछे की अगर बात की जाए तो पीछे का लुक देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस फीचर्स के साथ में आपको मिलने वाला है। और इस ट्रैक्टर का पिछला लुक आपको स्वराज 855 जैसे देखने को मिलने वाला है। जैसे कि इसमें आपको फेंडर सपोर्टिंग रॉड, साथ में आपको ऊपर टोल बॉक्स, और यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर फेंडर एडजस्टिंग के पॉइंट नहीं दिए हैं, लेकिन इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाला रियल एक्सल देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको जो लोअर लिंक क्वालिटी मिलती है काफ़ी ज़्यादा हाई मिल जाती है। और यहाँ पर देख सकते हैं फेंडर एडजस्टिंग आपको देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है थ्री पॉइंट लिंकेज, जिससे कि आप टॉपलिंग वगैरह बड़ी आसानी से फंसा सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाले पार्ट्स दिए गए हैं। इसमें आपको ईजी हिच देखने को मिल जाता है। साथ में यहाँ पर देख सकते हैं आइसर के जैसे अब आपको रात में काम करने के लिए हॉरिजन टाइप की चौकोर टाइप में हेडलाइट मिल जाती है। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं यहाँ पर आपको ये कुछ इस तरह की हेडलाइट देखने को मिल जाती है। और इसमें आपको जो कंपनी दे रहा है यहाँ पर प्लास्टिक का टोल बॉक्स अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं टायर साइज़ की। तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको कर्व टाइप में फ्रंट एक्सल और इसमें आपको फेंडर वगैरह देखने को मिल जाता है।
दोस्तों, इस ट्रैक्टर पर जो आपको कंपनी ने टायर यूज़ किया है गुड ईयर बाजरा का टायर देखने को मिल जाता है। ऑप्शनल में आप सी एट एम आर एफ़ किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, जिसमें आपको चौदह नौ अट्ठाईस का टायर साइज़ देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर अगर बात की जाए फ्रंट टायर साइज़ की, यानी कि आगे वाला टायर की तो इसमें आपको सात पचास सोलह का आगे वाला टायर मिल जाता है। ऑप्शनल में आप चाहें छः ज़ीरो ज़ीरो सोलह का तेरह छः अट्ठाईस के टायर में ले सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, सो सात सौ चौवालीस की ब्रांडिंग आपको स्टिकर में ही देखने को मिलने वाली है। साथ में आपको रिवर्स पीटीओ की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है तीन सिलेंडर 48 एचपी कैटेगरी के अंदर, जिसमें आपको इस ट्रैक्टर को चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी के साथ में इंजन मिल जाता है। दोस्तों, इसमें आपको जो कंपनी दे रहा है steering single acting hydraulic power steering देखने को मिलने वाला है। और यहाँ पर ट्रैक्टर के इंजन को और पंप को पूरी तरह से मेंटेनेंस फ्री करने के लिए एक वाटर सेपरेटर, साथ में आपको माइको बॉस की डबल डीजल फ़िल्टर मिल जाते हैं। साथ में इसमें आपको कंपनी दे रहा है डीवल क्लच। ट्रैक्टर पर चढ़ने के बाद ऊपर का देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का मिल जाता है। दोस्तों, यहाँ पर आपको मिल जाता है नॉर्मल टाइप में हाइड्रोलिक लॉक, जिससे कि आप इसकी हाइड्रोलिक की सेंसिंग को कम या फिर ज़्यादा कर सकते हैं। और दोस्तों, इसमें अगर बात की जाए उस तरफ की, तो मैं चलता हूँ ट्रैक्टर के उस तरफ, उस तरफ के आपको पार्ट्स दिखाना चाहूँगा। तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको पार्ट्स मिलने वाले हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी और स्वराज नौ सौ तिरसठ जैसे मिल जाते हैं। इसमें अगर आप बात की जाए एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो न्यूट्रल कटअप स्विच देखने को मिलने वाला है और स्पेस देख सकते हैं अच्छा खासा दिया गया है। इसमें आपको ऑयल वाले ब्रेक, साथ में आपको यहाँ पर देख सकते हैं फुटरेस्ट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाता है। और दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको न्यूट्रल कटअप स्विच देखने को मिलने वाला है। साथ में आपको साइड माउंट बैटरी अठासी एच बारह वोल्ट वाली दी गई है। और दोस्तों, इसमें अगर बात की जाए यहाँ पर, तो यहाँ पर देख सकते हैं हाइड्रोलिक फिल्टर वगैरह सब कुछ आपको हाई परफॉर्मेंस यानी कि बड़े साइज़ के देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं डबल डबल टंडम पंप का यूज़ किया गया है। उसी के नीचे आपको यहाँ पर देख सकते हैं इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाता है। साथ में अगर बात की जाए यहाँ की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एडजस्टिंग पार्ट का आपको फ्रंट एक्सल देखने को मिलने वाला है। चलिए बात कर लेते हैं ट्रैक्टर के साइलेंसर की, स्टिकर की। तो साइलेंसर देख सकते हैं कुछ इस तरह का मिल जाता है, जिसमें कंपनी बेहतरीन क्वालिटी की जाली प्रोवाइड करा रहा है। और इसमें आपको जाली होने से इस ट्रैक्टर पर अगर हाथ वगैरह जाता है तो धोखे से हाथ वगैरह नहीं जलेगा। और दोस्तों, सामने का लुक देख सकते हैं, यहाँ पर अगर आप इसको टेढ़ा करेंगे तो ये ऐसा करने पर इसके बोनट को बड़ी आसानी से आप खोल सकते हैं। चलिए इसका बोनट मैं खोल कर आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं इसमें आपको जो कंपनी यहाँ पर प्रोवाइड करा रहा है रेडिएटर, इसमें आपको काफ़ी बड़े साइज़ का मिल जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने कुछ इस तरह की हेडलाइट प्रोवाइड कराई है, सिंगल इसमें आपको सौ कप देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, इसमें आप देख सकते हैं कंपनी ने कूलिंग क्षमता को और ज़्यादा खास करने के लिए इसमें आपको जो फ्रंट जाली मिलने वाली है यानी कि रेडिएटर कंपनी ने काफ़ी बड़ा कर दिया है। और इस ट्रैक्टर पर जो आपको इंजन मिलने वाला है चौंतीस सौ अठहत्तर सीसी का इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि वाटर कूल्ड टाइप में इंजन आपको मिल जाता है। और इसमें आपको इंजन के 2000 रेटेड आरपीएम दिए गए हैं। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं इस तरफ आपको स्टीयरिंग का सेपरेट ऑयल टैंक अलग से मिल जाता है। साथ में इसमें आपको फ्यूल सिस्टम के लिए माइको बॉस का एयरलाइन पंप यूज़ किया गया है। साइड में आप देख सकते हैं कंपनी ने कुछ इस तरह के पार्ट्स प्रोवाइड कराए हैं। और दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको एसएफसी दिखाना चाहूँगा, जिससे कि आप लोग इस नए ट्रैक्टर का आइडिया लगा सकते हैं।
कितना ज़्यादा माइलेज देने वाला है या फिर फ्यूल की खपत करने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी ने इस ट्रैक्टर पर जो एसएफसी प्रोवाइड कराई है, इसमें आपको एस की बात की जाए दो सौ पैंसठ ग्राम किलोवाट पर घंटे की मिल जाती है। साथ में इसमें आपको तीस पॉइंट एक किलोवाट की पीटीओ पावर मिल जाती है। चलते हैं ऊपर और बात करते हैं ऊपर की व्यू की। तो ऊपर का देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का मिल जाता है, जिसमें कंपनी ने काफ़ी बेहतरीन फीचर्स प्रोवाइड कराए हैं। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर हाइड्रोलिक लॉक, साथ में अगर बात की जाए ऊपर की तो इसमें आप देख सकते हैं थ्री कंपनी इसमें दे रहा है, थ्री स्पोक व्हील वाला स्टीयरिंग, बीच में आपको लोगो और साथ में आपको हॉर्न बटन मिल जाता है। साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी दे रहा है नॉर्मल टाइप का डैशबोर्ड, जिससे कि अब डैशबोर्ड बिगड़ने का झंझट ही खत्म कर दिया है कंपनी ने। और इसमें आपको न्यूट्रल स्विच देखने को मिल जाता है। दोस्तों ये तो गए ऊपर के व्यू। बात कर लेते हैं पीछे के प्रोफाइल की, लिफ्टिंग कैपेसिटी की, पीटीओ एचपी की, पीटीओ टाइप की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पिछला हिस्सा कुछ इस तरह का मिलने वाला है, जिसमें कंपनी ने दिया है 1700 किलोग्राम की भारी भरकम लिफ्टिंग कैपेसिटी। साथ में इसमें आपको 540 स्टैंडर्ड, 540 इकोनॉमी, रिवर्स पीटीओ, साथ में आप चाहें तो ग्राउंड स्पीड पीटीओ भी ले सकते हैं, जिसमें आपको 1700 किलोग्राम की भारी भरकम लिफ्टिंग कैपेसिटी के साथ में इस ट्रैक्टर पर आपको 44 एचपी की पीटीओ पावर देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों देख सकते हैं ट्रैक्टर का पूरा लुक कुछ इस तरह का मिलने वाला है। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए। अगर आप किसी और ट्रैक्टर का रिव्यू देखना चाहते हैं कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके कमेंट का वीडियो अपलोड करने की।